पावस्टार पवन सिंग के नवरात्र के गीत आज रिलीज क्या नहीं हुए मार्केट में भई ऐसी ऐसी अफवाएं उनने लगी हैं जिसे सुनने के बाद आप सोचेंगे किसी को गिराने के लिए कितना कुछ कहा जा सकता है इस इंडस्ट्री में वैसे आपको बता दें कि पवन सिंग के इस गीत को चोरी का गीत कहा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि खेसारी लाल यादों से डर चुके हैं पवन सिंग और खेसारी से टकर में ही लेना चाते हैं आए दिन खेसारी के गाने लगातार निकल रहे हैं और इन सब चीजों से काफी डरी हुई है पवन सिंग की टिम आपको बता दें कि ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी इस चीज को लेकर कि पवन सिंग का गाना आज क्यों नहीं रिलीज हुआ बस इस चीज को एक मुद्दा बनाया गया और इस मुद्दे को बहुत बुरी तरह से उछाला जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इसा कोई भी गाना यूटूप पर रिलीज तक नहीं किया गया है जोकि पवन के गाने के नाम और इस बात की शियोरटी रखी गई है कि पवन का ये गाना बिल्कुल भी इस तरह का गाना ना हो जैसा कि इससे पहले खेसारी और पवन का गाना आरा वाला हो चुका था इससे बचने के लिए बहुत सारे प्रयास किये गए लेकिन आपको बता दे कि लोगों का काम है कहना और लोग कह भी रहे हैं कि पवन सिंग का ये गाना चोरी का है और इसलिए अब चोरी पकड़ी जाने के वज़े से पवन सिंग अपने इस गाने को रिलीज लेट कर रहे हैं इस पे आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए भूजपुरी जगत की होट और मस्तालेदा गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए